Hello everyone, welcome to ScoreShala. आज हम देखने जा रहे हैं हमारा History का chapter print culture and the modern world, और जो टॉपिक आज हम कवर करने जा रहे हैं वो है the print revolution and its impact. तो सर हम ये देखने वाले हैं सर जो ये प्रिंट है ना, प्रिंट में कैसे Revolution आता है और ये जो Revolution है ये ओवरऑल जो सोसाइटी है, ओवरऑल जो हमारा सीन चल रहा था उस टाइम, उसके ऊपर कैसे ये अपना इम्पैक्ट देता है। फिर हम आगे देखते हैं, हम शुरुआत करते हैं क्वेश्चन के साथ। सर पहले ये बताइए कि सर आखिर ये Print Revolution है क्या? तो सर हम ये समझ सकते हैं कि प्रिंट्स क्या होते हैं, प्रिंट क्या है सर, ये प्रिंट मीडियम क्या है सर। ये हम जो न्यूज़पेपर्स हुए, जो बुक्स हुए, जो मैगजीन्स हुए, उन सभी को जो हम है ना ऑलवेज है ना प्रिंट करते हैं, उन्हें हम क्या कह देते हैं, प्रिंट कह देते हैं। पर सर इसमें Revolution कैसे आया? सर Revolution का मतलब है या तो हमने उसका प्रोडक्शन बढ़ा दिया, या सर हमने उसको है ना प्रोड्यूस करने का जो मीडियम है वो हमने चेंज कर दिया। ओवरऑल जो सिस्टम है ना उसमें चेंज आता है तो हम उसे क्या कह देते हैं, Revolution कह देते हैं। सिस्टम में चेंज लाने को हम Revolution कहते हैं बच्चा, दंगे फसाद करने को हम Revolution नहीं कहते हैं, ठीक है, उसको कहते हैं हम आतंकवाद। फिर हम आगे देखते हैं, it was not just a development. कभी बच्चा आपने ये देखा कि है ना जो इंग्लिश होते थे, जो ब्रिटिशर्स होते थे ना, वो हमेशा हमारे जो दंगे, हमारे जो मूवमेंट्स होते थे ना, उन्हें क्या बोलते थे सर, जो हमारे लीडर्स होते थे ना उस टाइम पीरियड में जो दंगे का सहारा लेते थे, उन्हें क्या कहते थे सर, ये कौन है, टेररिस्ट है। क्या है सर वो, टेररिस्ट है। तो हम समझ चुके हैं सर कि टेररिज्म में और Revolution में क्या होता है, फर्क होता है। It was not just a development, a new way of producing books. Sir ये एक डेवलपमेंट ही नहीं था, ये एक नया तरीका था सर बुक्स को प्रोड्यूस करने का। It transform the lives of people. इसने है ना लोगों की लाइफ को चेंज करके रख दिया सर, इसने रिलेशनशिप चेंज कर दिया इंफॉर्मेशन और नॉलेज के बीच में, और इसी के साथ साथ सर इसने इंस्टीट्यूशन और अथॉरिटीज के बीच में भी जो रिलेशनशिप था ना उसे क्या कर दिया था, चेंज कर दिया था। फिर हम देखते हैं it influence popular perception and open up new ways of looking at things. तो हम ये समझ सकते हैं सर जब ओवरऑल प्रिंटिंग Revolution आता है तो हम ये समझ सकते हैं कि इन लोगों को क्या मिल रहा है, बुक्स तक एक्सेस मिल रहा है, बुक्स तक वो जा पा रहे हैं, नॉलेज को वो गेन कर पा रहे हैं, आइडियाज को वो समझ पा रहे हैं। तो हम ये समझ सकते हैं सर कि उनके परसेप्शन में क्या आ जाएगा, बदलाव आ जाएगा, उनका सोचने का तरीका बदल जाएगा, उनका लोगों, उनका चीजों की तरफ देखने का, लोगों की तरफ देखने का उनका जो नजरिया है ना सर वही बदल जाएगा। फिर हम आगे देखते हैं, let us explore some of this changes. तो चलो बच्चों देखते हैं कुछ चेंजेस को। तो sir a new reading public, अब सर एक नया रीडर पब्लिक है ना जन्म ले चुका था, एक नया रीडिंग क्लास जो था, एक नया रीडर्स का जो ग्रुप था वो अब जन्म ले चुका था विद दी प्रिंटिंग प्रेस। किसके साथ, एक प्रिंटिंग प्रेस के साथ। A new reading public emerge, एक न्यू रीडिंग पब्लिक जो है वो इमर्ज होती है। Printing reduce the cost of books. अब होता क्या है सर, जो प्रिंटिंग Revolution आता है, जब Print Revolution आता है ना तो प्रिंटिंग प्रेस आती है, प्रिंटिंग प्रेस के आने से क्या होता है, ओवरऑल जो कॉस्ट होती है ना बुक्स के प्रोडक्शन की वो कम हो जाती है, उसकी जो कॉस्ट है वो कम आती है। The time and labour required to produce each book came down. तो सर जो टाइम लग रहा था पहले बुक्स को प्रोड्यूस करने का, जो लेबर लग रहा था बुक्स को प्रोड्यूस करने का, अब वो क्या हो गया था, कम हो गया था। And multiple copies could be produce with greater ease. और कई सारी जो कॉपीज है एक ही टाइम पीरियड में क्या की जा सकती थी, प्रोड्यूस की जा सकती थी विथ ग्रेटर ईज। किसके साथ, ग्रेटर ईज के साथ, मतलब एक बड़े ही आसानी से मल्टीपल कॉपीज को क्या कर सकते थे, प्रोड्यूस कर सकते थे। Books flooded the market reaching out to an ever growing readership. तो होता क्या है सर, जो बुक्स होती है ना वो पूरे मार्केट को फ्लड कर देती है सर, मतलब बुक्स ही बुक्स है सर, इधर देखोगे तो भी बुक्स है, उधर देखोगे तो भी बुक्स है। कहने का मतलब ये है बच्चा, मार्केट में क्या है ना, पहले तो बुक्स की कमी थी, पहले एक, एक है ना एक ही क्लास जो थी वो बुक्स को प्रीफर किया करती थी, क्योंकि सर अफोर्डेबल बुक्स उन्हीं के लिए थी, हमारे लिए नहीं थी। मतलब हम ये समझ सकते हैं पहले जो बुक्स थी, पहले जो हैंडमेड बुक्स थी वो थी क्या सर, एक जो बुक थी वो कितने रुपीज की पड़ रही थी, वन थाउजेंड रुपीज की पड़ रही थी। पर अब जो बुक्स है ना वो कितने की पड़ रही है सर, हंड्रेड रुपीज की पड़ रही है। तो हम ये सपोज कर सकते हैं कि सर अब लोगों का एक्सेस बढ़ गया है, उसकी कॉस्ट कम आ गई है। तो सर हम ये समझ सकते हैं कि जो रीडिंग, जो एक रीडरशिप जो था ना वो भी अब क्या हो रहा था, ग्रो हो रहा था, क्योंकि अब ये लोगों के क्या आ रही थी, कॉस्ट में आ रही थी, लोगों के एक ना बजट में ये अब आ रही थी। Access to books created a new culture of reading. अब लोगों के पास क्या हो गया था, एक एक्सेस आ गया था, उस एक्सेस के आने के कारण ओवरऑल जो कल्चर था ना, जो ये रीडरशिप थी ना, वो चेंज हो रही थी। Earlier reading was restricted to the elite. Sir पहले का टाइम अगर हम देखते हैं, जब हम जाते हैं, जब वो है ना, हम आदि मानव के टाइम में नहीं सर, आदि मानव के टाइम में नहीं, थोड़ा पहले चलते हैं, जब क्या है ना सर, जो बुक्स है प्रिंटिंग प्रेस से प्रोड्यूस नहीं किया करती थी, हैंडमेड बुक्स जब प्रोड्यूस हुआ करती थी ना, उस टाइम उसकी जो कॉस्ट है वो बहुत ज्यादा आया करती थी। इसीलिए सर जो बुक्स है ना, या फिर जो रीडिंग, जो ये रीडरशिप है, ये सिर्फ और सिर्फ रिस्ट्रिक्टेड था कहाँ पे सर, एलिट्स, सब एलिट्स के पास, मतलब जिनके पास अफोर्डेबल, जिनके लिए अफोर्डेबल है ना बुक्स, वही क्या कर सकते थे, बुक्स को रीड कर सकते थे। हम समझ चुके हैं। फिर हम आगे देखते हैं, common people lived in a world of oral culture. और जो कॉमन पीपल है, जो हमारे आपके जैसे लोग हैं सर, वो किस पे डिपेंड थे, ओरल कल्चर के ऊपर डिपेंड थे। तो सर ओरल कल्चर होता क्या है सर, ये ओरल कल्चर है क्या सर, जो हम है ना मुंह से, एक हमारी भाषा से, हम हमारी लैंग्वेज से किसी को समझाते हैं, हम हमारी जो फीलिंग्स है उसको किसके थ्रू समझा रहे हैं सर, हम हमारी भाषा के थ्रू समझा रहे हैं, हम हमारी लैंग्वेज के थ्रू समझा रहे हैं सर, यही है ओरल कल्चर। फिर हम आगे देखते हैं, they heard sacred text read out. पहले क्या होता था ना, सेक्रेड टेक्स्ट को क्या किया जाता था, रीड आउट किया जाता था। सर इंडिया में तो अभी भी देखा जाता है सर, रामायण होती है, सुंदरकांड होती है। सर होता क्या है इस टाइम पीरियड में सर, एक जो होते हैं पंडित जी वो आके बैठ जाते हैं और वो अपने सामने रामायण या फिर सुंदरकांड की जो पुस्तिका है उसको ओपन करते हैं, उसको ओपन करके वो है ना रीड आउट करते हैं, उसको पढ़ना शुरू करते हैं और कई सारे लोग उनके सामने आके बैठ जाते हैं, किसके सुनने के लिए, किससे सुनने के लिए सर, उस बुक को सुनने के लिए। तो हम ये समझ सकते हैं सर कि जो बुक्स है ना उसकी बहुत वैल्यू थी। पर जब हम बात करते हैं सर उस टाइम पीरियड की, तो उस टाइम पीरियड में भी यही हुआ करता था, बुक्स नहीं हुआ करती थी, लोगों के पास जो ज्ञान है, जो उनका जो सेक्रेड टेक्स्ट है ना, वो खुद है ना बोल के बताया करते थे। फिर हम आगे देखते हैं, बैलेंस रिसाइटेड।
And folk tales narrated. इसके साथ ही सर जो फोक टेल्स होती थी उनको नरेट किया जाता था। नॉलेज को क्या किया जाता था, ट्रांसफर किया जाता था सिर्फ ओरली। फिर हम देखते हैं people collectively heard a story और सो अ परफॉर्मेंस। तो जैसे कि हम रामलीला का प्रोग्राम देखते हैं ना बच्चा, रामलीला में क्या होता है सर, जो स्टेज होता है स्टेज के ऊपर राम जी आते हैं, लक्ष्मण आते हैं, बालाजी आते हैं। तो बेसिकली क्या है ना, वो सारे लोग मिलकर क्या कर रहे होते हैं, एक परफॉर्मेंस दे रहे होते हैं और उस परफॉर्मेंस को देखने के लिए आपको वहां होना जरूरी है। पर सर जो बुक्स है ना, बुक्स हमें एक मीडियम देती है कि सर आप वहां पे उस टाइम नहीं हो पर फिर भी आप उस चीज को फील कर सकते हो सर, कैसे, एक रीड करके, उसको पढ़ के सर। तो फिर हम आगे चलते हैं before the age of printing. हम जब बात करते हैं before the age of printing की, books were not only expensive but they could not be produce in a sufficient numbers. तो सर हम जब बात करते हैं ना इस प्रिंट एज के पहले की, Print Revolution से पहले की, तब सर उस टाइम पीरियड में ना तो बुक्स अफोर्डेबल थी और ना ही सर बुक्स को है ना ज्यादा नंबर्स में प्रोड्यूस किया जाता था। क्यों नहीं किया जाता था सर? अगर डिमांड ही नहीं है तो सर प्रोडक्शन कैसे होगा? डिमांड होगी तभी तो सप्लाई होगा। अब जब सप्लाई ही जो पड़ी है उनके पास ऑलरेडी, जो सप्लाई है वो भी ज्यादा हो रखी है, तो फिर डिमांड नहीं बढ़ेगी जब तक उसको कैसे हम प्रोडक्शन बढ़ाएंगे। फिर हम आगे देखते हैं now books could reach out to wider section of people. अब क्या होती है, बुक्स की कॉस्ट कम आ जाती है, इसके कारण जो ऑल ओवर जो सेक्शन है वो कहाँ तक, उनकी रीच कहाँ तक हो जाती है, उन सभी सेक्शंस की रीच बुक्स तक हो जाती है। फिर हम देखते हैं if earlier there was a hearing of public, now a reading public came into being. पहले क्या थी, पहले के जो लोग थे, पहले की जो पब्लिक थी वो कैसी पब्लिक थी सर, वो हियरिंग पब्लिक थी। वो ओरली जो लोग अपना ज्ञान दे रहे हैं उन ज्ञान को सुना करती थी, उस नॉलेज को सुना करती थी सर, उसको हियरिंग पब्लिक कहते हैं। पर सर अब जो पब्लिक है वो कहाँ ट्रांसफॉर्म होती जा रही है, वो रीडिंग पब्लिक में ट्रांसफॉर्म होती जा रही है, क्योंकि सर अब बुक्स जो है वो अफोर्डेबल है और इसी के साथ साथ सर अब बुक्स, बुक्स का जो नॉलेज है, जो आइडियाज है ना, वो लेना चाहते हैं लोग कि सर हमें ये आइडिया हो, सर हमें ये पता पड़े कि हाँ सर ये जो हमारा जो दूसरा राइटर, जो राइटर है उसके क्या आइडिया है, इस राइटर के क्या आइडिया है, ये सब लोग जानना चाहते थे, उनमें क्या थी, क्यूरियोसिटी थी। फिर हम आगे देखते हैं but the transition was not so simple. पर जो ट्रांजिशन है ना सर वो सिंपल नहीं था। Books could be read only by literate. अब प्रॉब्लम आती है बुक्स के सामने कि सर जो बुक्स है ना वो, वो कौन पढ़ सकता है, सिर्फ जो लिटरेट है ना वही बुक्स को पढ़ सकते हैं। जो अनपढ़ हैं सर, जो, जो नहीं पढ़ना जानते वो कैसे बुक्स को रीड करेंगे। फिर हम आगे देखते हैं सर कि जैसा कि हमें पता है कि जो लिटरेसी है वो ऑल ओवर जो यूरोपियन कंट्रीज है ना उसमें बहुत कम थी। पर सर हम जब बात करते हैं ट्वेंटी सेंचुरी की, तो ट्वेंटी सेंचुरी आने तक ऑल ओवर यूरोप में जो है ना लिटरेसी रेट वो बहुत लो होने के कारण ऑल ओवर जो रीडरशिप जो बेस था ना वो भी बहुत कम था। फिर हम आगे देखते हैं How then could publishers persuade the common people to welcome the printed books? तो हमारे सामने क्वेश्चन ये आता है कि सर फिर सर पब्लिश जो पब्लिशर्स है ना उन्होंने कैसे लोगों को परसुएड किया कि सर वो इन प्रिंटेड बुक्स का क्या करे, welcome करे। तो इस ऐसा करने के लिए to do this they had to keep in mind the wider reach of the printed work. तो उनको माइंड में ये रखना था कि सर सिर्फ और सिर्फ जो पढ़ने वाला है ना, सिर्फ वहीं तक इसकी लिमिट नहीं है। जरूरी ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि सर जो पढ़ने वाला है ना सिर्फ वही पढ़ सकता है। सर अगर एक जो पढ़ने वाला है वो लोगों को पढ़ के भी तो सुना सकता है। तो बस ये वही चीज वो बता रहा है। Even those who did not read could certainly enjoy listening to books being read out. तो सर जैसा कि हमने गाँवों में देखा है सर, गाँव में क्या होता था पहले के टाइम में, आप लोगों ने कभी नहीं देखा होगा पर ऐसा हुआ करता था बच्चा। हुआ क्या करता था ना, गाँव में एक टीवी हुआ करता था, मतलब पूरा का पूरा गाँव है और एक टीवी है वहां पे। अब होता क्या था, जब भी वो टीवी चालू होता था ना, पूरा का पूरा गाँव उसे देखने आता था, भले ही उन्हें समझ में नहीं आता, भले ही कोई सी भी प्रॉब्लम, पर उस टीवी को देखने के लिए वो सब आते थे। क्यों आते थे सर? क्योंकि वो उस टाइम नया था, लोग जानना चाहते थे कि सर ये जो नया मीडियम आया है इस मीडियम में आखिर ऐसा खास क्या है सर, इसमें कौन सी नॉलेज मिल रही है सर, हमें ये भी तो देखिए सर इसमें मिल क्या रहा है, क्या इसमें एंटरटेनमेंट मिल रहा है, क्या हमें इसमें न्यूज मिल रही है, इसमें मिल क्या रहा है। पहले के जो लोग होते थे, पहले का जो टाइम पीरियड होता था ना बच्चा, जो ऑल ओवर जो हमारे जो एक विलेज होता था उसमें एक टीवी है, तो सर जो न्यूज़ेस चलती थी ना सिर्फ न्यूज, तो न्यूज सुनने के लिए भी लोग आके बैठ जाते थे कि सर हाँ न्यूज सुना दो सर, और कुछ भी नहीं सर न्यूज सुना दो। आजकल तो ऐसा टाइम पीरियड है ही नहीं सर, हमने स्वाइप किया और हमारे सामने सारी न्यूज़ेस आ जाती है। तो सर अब जो वैल्यूज है ना वो इनकी कम होती जा रही है, पर फिर भी सर हम एक ना रिलेवेंस आज भी हम देख सकते हैं सर कि ऐसा हुआ करता था हमारे टाइम में। फिर हम आगे चलते हैं। So printers began publishing popular ballads and folk tales and such book would be profusely illustrated with pictures. अब ऐसी कई सारी पिक्चर्स, ऐसी कई सारी बुक्स हुआ करती थी ना सर, हमें समझ में भले ही नहीं आती थी पर दिखने में बड़ी अच्छी होती थी। क्यों होती थी सर? क्योंकि उनमें यूज किया जाता था सर पिक्चर्स का। पिक्चर्स का यूज होने के कारण सर ऑल ओवर जो बुक्स है ना वो बहुत ज्यादा अच्छी दिखने लग जाती थी, डेकोरेटिव हो जाती थी। तो पढ़ने का एक है ना, हमें भले ही पढ़ना नहीं आता पर है ना देखने में अच्छी लगती थी, इसलिए ही लोग उनको परचेज किया करते थे या फिर उनको सुनने जाया करते थे। फिर हम देखते हैं This were then sung and recited at gatherings in villages and in towns in towns. अब होता क्या था सर, जो भी कोई पब्लिक गैदरिंग होती थी ना, सब ये समझ लो बच्चा, ऑल ओवर जो पब्लिक गैदरिंग होती थी ना, उसके बीच में जिसे पढ़ना आता था वो बुक्स को लेके खड़ा हो जाता था और वो ना उसे पढ़ के बताता था कि सर देखो बुक में ये लिखा है, बुक की ये नॉलेज है, ये नॉलेज आप तक पहुंचती है कि नहीं। फिर हम आगे देखते हैं oral culture thus entered print and printed material was orally transmitted. Sir हमने ये देखा कि ओरल कल्चर कहाँ कहाँ ट्रांसमिट हो रहा था, वो वो ट्रांसमिट हो रहा था किसमें सर, प्रिंटिंग कल्चर में। पर सर जो प्रिंटिंग कल्चर जो था ना, अब वो कहाँ पे ट्रांसमिट हो रहा था, ओरली वो ट्रांसमिट किया जा रहा था। मतलब हमें ये एक आइडिया समझ में आया कि ओरल कल्चर अब जो पहले जो पढ़ना नहीं जानते थे अब वो पढ़ने लग गए हैं। पर सर जो अभी भी जो लोग पढ़ने लगे हैं वो अब क्या कर रहे हैं, जिन लोगों को पढ़ना नहीं आता, जो इन बुक्स को नहीं पढ़ सकते, उन्हें वो अब पढ़ के सुनाते हैं, ओरली उसको क्या करते हैं, ट्रांसमिट करते हैं। तो हमें एक रिलेशन समझ में आया कि सर भले ही आपको बुक पढ़ना नहीं आता है, पर जिसको पढ़ना आता है उससे हम पढ़ा के उस बुक को सुन तो सकते हैं, उस बुक को समझ तो सकते हैं, उसका नॉलेज ले तो सकते हैं। फिर हम आगे देखते हैं the line that separated the Oral and reading cultures become blurred. तो अब क्या था सर, ये जो लाइन थी ना सेपरेट और ओरल और रीडिंग कल्चर के बीच में जो ये लाइन थी ना वो धीरे धीरे क्या हो रही थी, मिट सी रही थी, ब्लर हो रही थी। फिर हम आगे देखते हैं and the hearing public and reading public became intermingled. हुआ क्या सर, जो हियरिंग पब्लिक है और जो रीडिंग पब्लिक है ना, अब वो आपस में ही क्या हो रही थी, मिल रही थी। फिर हम आगे देखते हैं कि बच्चा की ओवरऑल जो ये सिस्टम है ना उसके रिकैप की बहुत जरूरत है, तो हम एक बार इसका रिकैप देख लेते हैं कि ओवरऑल इस चैप्टर, इस टॉपिक में हमने क्या क्या देखा है। तो बच्चों शुरुआत में हमने देखा था क्वेश्चन की सर Print Revolution क्या है। तो Print Revolution क्या है सर, हमें समझ में आ गया है कि प्रिंट मतलब होता है सर कि कोई ऐसा मीडियम जो क्या हुआ हो, प्रिंट हुआ हो। और सर Revolution मतलब क्या होता है कि उसमें ओवरऑल चेंज लाया गया है उसके सिस्टम में, उसके प्रोडक्शन में सर ओवरऑल उसके ओवरऑल जो उसका सिस्टम है ना उसमें क्या लाया गया है, चेंज लाया गया है। फिर हम देखते हैं सर कि जो Print Revolution है ना सर, ये सिर्फ उसके प्रोडक्शन तक ही लिमिटेड नहीं है, उसके डेवलपमेंट तक ही लिमिटेड नहीं है सर। इसने क्या है ना कई लोगों के जीवन को बदला है, कई लोगों के रिलेशनशिप को बदला है, किस लोगों के रिलेशनशिप को सर, इंफॉर्मेशन और नॉलेज के रिलेशनशिप को बदला है, इसी के साथ इंस्टीट्यूशन और अथॉरिटीज के रिलेशनशिप को बदला है। फिर हम ये देखते हैं कि सर इसने लोगों का जो परसेप्शन है, जो लोगों के सोचने का तरीका है, जो सोचने का नजरिया है, देखने का नजरिया है, वो भी इसने चेंज किया है। फिर हम आगे देखते हैं सर, हम कुछ एग्जाम्पल देखते हैं कि कैसे एक रीडिंग पब्लिक का एक है ना रीडिंग पब्लिक एक है ना बेस का क्या होता है, जन्म होता है। वो हम देखते हैं विद द प्रिंटिंग प्रेस। जैसे ही प्रिंटिंग प्रेस आती है एक नया रीडिंग पब्लिक इमर्ज होता है। अब ऐसा क्यों होता है सर, प्रिंटिंग प्रेस के आने से ही क्यों होता है? क्योंकि प्रिंटिंग प्रेस के आने से ओवरऑल जो कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन है वो कम हो जाता है, जिसके कारण ज्यादा से ज्यादा बुक्स का क्या होता है, प्रोडक्शन होता है, और ज्यादा प्रोडक्शन होने के कारण उन बुक्स की जो रेट है, जो प्राइस है, वो रिड्यूस हो जाती है और इजीली वो एक्सेसिबल हो जाती है हर किसी के लिए। The time and labour required to produce each book came down. अब क्या है ना, एक बुक को प्रोड्यूस करने में जो टाइम और लेबर लग रहा था वो अब क्या हो जाता है, कम हो जाता है। इसके कारण मल्टीपल कॉपीज को क्या किया जा सकता है, अब इजीली प्रोड्यूस किया जा सकता है विद ग्रेटर ईज, एक अच्छे ईज के साथ उसे क्या किया जा सकता है, प्रोड्यूस किया जा सकता है। अब है ना अच्छे से प्रोड्यूस किया जा सकता है सर इजीली, बिना एक है ना सॉरी कम कॉस्ट के उसको इजीली क्या किया जा सकता है, प्रोड्यूस किया जा सकता है। तो उसने क्या किया, पूरे मार्केट को फ्लड करके रख दिया, पूरे मार्केट में हर जगह बुक्स ही बुक्स। और इसके कारण क्या होता है, एवर ग्रोइंग रीडरशिप का जन्म होता है, एक रीडरशिप ग्रुप का वहां पे जन्म हो जाता है। अब ऐसे में क्या होता है, लोगों को एक्सेस मिलता है, एक न्यू कल्चर मिलता है, किसका सर, रीडिंग का। फिर हम ये देखते हैं सर कि पहले जो रीडिंग थी ना वो रिस्ट्रिक्टेड थी सिर्फ एलिट्स तक, एलिट्स लोग ही जो अफोर्डेबल का, जो जिनके लिए अफोर्डेबल है बुक्स, वही सिर्फ इनको अफोर्ड करते थे, वही रीड किया करते थे। अब हम देखते हैं कि सर जो कॉमन पीपल है ना, जो पहले क्या किसका यूज किया करते थे, ओरल कल्चर का यूज किया करते थे, वो भी अब सर किसका यूज किया कर रहे हैं, बुक्स का यूज किया कर रहे हैं। रीडिंग एक होता है ना, रीडिंग और रीडरशिप में वो कन्वर्ट होते जा रहे हैं। फिर हम देखते हैं सर कि पहले के टाइम पीरियड में क्या होता था, सेक्रेड टेक्स्ट को है ना ऐसे यूं पढ़ा पढ़ पढ़ के है ना बताया जाता था कि सर इस सेक्रेड टेक्स्ट में क्या लिखा है। फिर हम देखते हैं सर वो उस टाइम पीरियड में क्या होता था, जब ओरली सब कल्चर चलता था ना, तब फोक टेल्स को नरेट किया जाता था, नॉलेज को क्या किया जाता था, ओरली ट्रांसफॉर्म किया जाता था। फिर हम देखते हैं people collectively heard a story और सो अ परफॉर्मेंस। सर लोग साथ बैठ के कोई स्टोरी सुना करते थे, परफॉर्मेंस को देखा करते थे। फिर हम देखते हैं before the age of printing, जो प्रिंटिंग एज जो है उसके आने से पहले क्या था ना, लोगों के लिए जो बुक्स थी वो बहुत ज्यादा एक्सपेंसिव तो थी ही थी, और इसी के साथ साथ ये भी था कि सर जो बुक्स है ना उसका प्रोडक्शन सफिशिएंट नंबर्स में नहीं होता था। क्यों नहीं होता था सर? क्योंकि उसकी इतनी डिमांड नहीं थी। फिर हम बात करते हैं कि अब है ना सर धीरे धीरे जो लोग हैं जो है ना धीरे धीरे जो लोग हैं वो क्या बनती जा रही थी, हियरिंग पब्लिक भी बनती जा रही थी। एक हियरिंग पब्लिक का भी कॉन्सेप्ट हमारे सामने आता जा रहा था। क्यों आता जा रहा था सर? क्योंकि ये जरूरी नहीं है कि सभी लोग क्या हो, लिटरेट हो। तो इसके कारण जो इलिटरेट है वो क्या है, क्या वो बुक से रह जाएगा, वो बुक को पढ़े बिना बुक की जो नॉलेज है उससे रह जाएगा? नहीं सर, ऐसा नहीं होता था। जिन लोगों को पढ़ना आता था, जो लोग लिटरेट थे, वो क्या करते थे, पब्लिक गैदरिंग्स में जाया करते थे, वहां पे वो, वो जो बुक है उसको रीड किया करते थे, उसकी जो नॉलेज है, उसकी जो इन्फॉर्मेशन है वो लोगों तक वो पहुंचाया करते थे। फिर हम आगे बात करते हैं कि सर कि जो पब्लिशर्स है ना उन्होंने ये इलिटरेसी वाली जो प्रॉब्लम है इसको कैसे सॉल्व किया। तो सर उन लोगों के माइंड में एक है ना चीज क्लियर थी, उन्होंने अपना जो माइंड की जो है ना रीच को बहुत अच्छा कर लिया था कि सर भले ही पढ़ना नहीं आता पर सुनना तो आता है, इजिली हम सुन तो सकते हैं। तो वही उन लोगों ने किया। फिर होता क्या है सर कि कई सारे पब्लिशर्स जो थे उन्होंने कई सारे बैलेड, फोक टेल्स और ऐसी बुक्स को क्या किया, प्रोड्यूस किया, जिसके अंदर क्या थे, इलिस्ट्रेशंस थे। अब इलिस्ट्रेशन के साथ साथ उसमें कुछ सारी पिक्चर्स भी थी, कुछ पेंटिंग्स भी थी। उसके कारण क्या हो जाता था ना, बुक्स बुक्स सर बहुत ज्यादा इंटरेस्टिंग हो जाती थी। सर अगर हाँ पढ़ना नहीं आता सर, सुनना आता है और देखना आता है, हम बुक्स के अंदर जो पिक्चर्स है हम उसको इजिली क्या कर सकते हैं, देख जरूर सकते हैं। फिर हम आगे देखते हैं सर ओवरऑल जो ये सिस्टम है, जो ये बुक्स का जो रीडरशिप बेस है, ये क्या किया करता था, बुक्स के अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है या फिर कुछ सपोज करो कुछ अच्छी चीजें लिखी तो उन्हें गाया करते थे, पब्लिक गैदरिंग्स में लेके जाया करते थे, वहां पे लोगों को बताया करते थे सर कि इस बुक में कौन सी इंफॉर्मेशन गिवन है। फिर हम आगे देखते हैं सर कि जो ओरल कल्चर है ना वो मिक्स हो जाता है किस कल्चर के साथ, वो मिक्स हो जाता है रीडिंग कल्चर के साथ। कैसे हो जाता है सर, जो लोग पहले ओरल एक है ना ओरल कल्चर पे डिपेंड था वो धीरे धीरे रीडरशिप कल्चर पे डिपेंड होते जा रहे हैं। अब जो लोग नहीं पढ़ सकते वो लोग किस पे डिपेंड होते जा रहे हैं, वो सुनने पे डिपेंड होते जा रहे हैं। हियरिंग पब्लिक का कॉन्सेप्ट आ चुका था सर, जिन लोगों को पढ़ना आता है ना वो गैदरिंग्स में जा जाके पढ़ा करते थे, बुक्स को इन्फॉर्मेशन दिया करते थे। फिर हम आगे देखते हैं जो ये हियरिंग पब्लिक थी ना, ये जो हियरिंग पब्लिक थी उसने रीडिंग पब्लिक का जो एक है ना इंटरमिंगल कर दिया सर। क्यों? क्योंकि अब लोग सुनने आते थे, जो लोग पढ़ने आते उनका तो समझ में आता है कि सर रीडिंग पब्लिक तो है ही है, उसी के साथ साथ सर उस रीडिंग पब्लिक को सुनने के लिए कौन आती थी, हियरिंग पब्लिक आया करती थी। तो बच्चा हम ये समझ चुके हैं कि ओवरऑल इस टॉपिक में क्या था। अगर बच्चा इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके हमें बता सकते हैं। और अगर ये वीडियो अच्छा लगता है तो इसे लाइक करिए, कमेंट करिए और Subscribe करिए हमारे ScoreShala के यूट्यूब चैनल को। Thank you.